हेलो लर्नर्स, ignou Voice के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका 35वां convocation है उसके बारे में कि कौन कौन उसमें जा सकता है, यानी कि उसकी एलिजिबिलिटी क्या है। तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखिएगा ताकि कोई भी डिटेल मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बात की जाए 35वें convocation के बारे में, उससे पहले आपके लिए जानना बड़ा ज़रूरी है कि convocation होता क्या है और ये इम्पोर्टेंट क्यों है। तो चलिए मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ कि convocation क्या होता है और ये क्यों इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले बात करते हैं convocation होता क्या है। तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं, जैसा कि आपने बहुत सी मूवीज़ में देखा होगा या ये आपके सामने आप ये पिक्चर देख रहे हैं, इसमें भी आप देख सकते हैं कि जब आपको डिग्री दी जाती है या आपका जो कोई भी सर्टिफिकेट है वो आपको दिया जाता है, यानी कि कुछ ऐसा एक समारोह आपके लिए अरेंज किया जाता है जिसमें आपको आपकी डिग्री प्रदान की जाती है। बस इसी को convocation कहते हैं। इसमें आपका सर्टिफिकेट प्रोग्राम भी हो सकते हैं, आपकी डिग्री भी हो सकती है, आपके डिप्लोमास भी हो सकते हैं और वो आपको convocation के माध्यम से प्रदान किए जाते हैं। और अब बात करते हैं कि इम्पोर्टेंट क्यों है। तो दोस्तों, अगर आप ignou से कोई भी प्रोग्राम, सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कंप्लीट करते हैं, then आप उसके बाद रिजल्ट का वेट करते हैं। फिर आप सोचते हैं कि मेरा जो डिग्री डिप्लोमा है वो मेरे घर आएगा या मेरे को मेरे रीजनल सेंटर से मिलेगा, बट ऐसा कुछ होता नहीं है। आपके घर क्या आता है, आपके घर आती है आपकी मार्कशीट। फिर कुछ स्टूडेंट ये सोच के रह जाते हैं क्या पता यही मिलती हो, खाली मार्कशीट मिलती हो, बट ऐसा कुछ नहीं है। आपको आपकी डिग्री या जो आपका डिप्लोमा है या फिर जो आपका सर्टिफिकेट है वो आपको तभी मिलेगा जब आप convocation के लिए अप्लाई करेंगे। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल नहीं होता। इसके लिए आपको बाकायदा एक फीस की पेमेंट करनी पड़ती है। उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मान लीजिए आपका PhD है, MPhil है, आपकी मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री है, या आपका PG diploma है, या आपका डिप्लोमा प्रोग्राम है, तो आपको 600 रुपये पे करने हैं। और आपका कोई भी सर्टिफिकेट प्रोग्राम है ना, तो आपको मात्र 200 रुपये पे करने हैं। और आप जब तक ये पे नहीं करोगे, आपकी जो सर्टिफिकेट है, आपका डिप्लोमा है प्लस आपकी डिग्री, वो आपके घर नहीं आएगी। ये आपको तभी मिलेगी जब आप convocation के लिए अप्लाई करोगे। पर आपको बता दूं, convocation में भी अप्लाई करने के लिए टेक्निकल फंडा होता है, वो आपके लिए समझना बहुत जरूरी है। अब उसी के बारे में बात करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, ये आपका convocation है, ये आपका 35वां convocation है। और इसमें पता है आपको टेक्निकल बात क्या है, इसमें सिर्फ वही पार्टिसिपेट कर सकता है जो दिसंबर 2020 या जून 2021 के टर्म एंड एग्जामिनेशन कंप्लीट कर चुका है। अब आपके मन में एक डाउट आएगा, मान लीजिए किसी ने 2019 में या 2018 में अपने प्रोग्राम्स कंप्लीट किए हैं तो उनका क्या होगा? तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। उनको क्या करना होता है, उनको अपने रीजनल सेंटर जाके वहाँ पे फीस पेमेंट करनी पड़ती है, तो उसको वो ऑफलाइन मिलते हैं। इसमें सिर्फ करंट स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं जिनके अभी अभी प्रोग्राम्स कंप्लीट हुए हैं। तो अब बात करते हैं जो आपका 35वां convocation है, जो उसका नोटिफिकेशन आया उसको डिटेल में देखते हैं। तो ये आपका वो 35वें convocation का नोटिफिकेशन है। आप चाहे तो इसे हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो इसमें आपको जो आपका convocation है उसके वेन्यू के बारे में बताया गया है और भी इसमें आपके एक्स्ट्रा डिटेल्स हैं, उनको एक एक करके देख लेते हैं। तो इसके वेन्यू की बात की जाए तो सबसे पहले तो आपका जो ignou का हेडक्वार्टर है वहाँ पे होगा मैदानगढ़ी में। उसके अलावा ignou ने 32 रीजनल सेंटर और सेलेक्ट किए हैं इसके लिए, उनकी लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे अगरतला, Ahmedabad, Aizawl, Bangalore, Bhopal, Bhubaneswar, Chandigarh, Cochin, Dehradun, Delhi 3, Gangtok, Guwahati, Hyderabad, Imphal, Itanagar, Jaipur, Jammu, Karnal, Kohima, Kolkata, Lucknow, Madurai, Panaji, Patna, Port Blair, Pune, Raipur, Ranchi, Srinagar, Shillong, Shimla और अंत में विशाखापत्तनम। तो जो आपके रीजनल सेंटर की लिस्ट दी हुई है यहाँ पे 32 रीजनल सेंटर, इन पे डिपेंड करता है कि आपका जो convocation का प्रोग्राम है ये कैसे करते हैं। अगर ये चाहे तो इसको वर्चुअल मोड में भी कर सकते हैं, जैसा कि लास्ट बार हुआ था कोविड के कारण। अब इस नोटिफिकेशन में जो इंपॉर्टेंट बात है उसको देख लेते हैं, वो आपको यहाँ पे नीचे मिलेगी और इसमें क्या बताया गया है। The degree diploma certificate can be collected in person from the next day of the convocation from the respective regional centers by the following students will be sent by the regional centers by post to the address of the students mentioned in the online portal। तो बात की जाए इसमें तीन कारणों के बारे में बताया गया है। वो तीन कारण कौन कौन से हैं, अगर उनमें से एक भी हो जाता है तो आपके जो सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और डिग्री है वो आपके घर बाय पोस्ट सेंड की जाएगी। तो पहले कारण की बात की जाए, इस पहले कारण में ये है कि जो आपका रीजनल सेंटर है वहाँ convocation हो ही ना, उस कंडीशन में भी आपकी डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट आपके घर पे सेंड किया जाएगा। और सेकंड पॉइंट के बारे में बात की जाए, the eligible student who have been invited to attend the convocation but could not attend and, यानी जो भी एलिजिबल स्टूडेंट था उसको इन्वाइट किया गया था convocation में बट उसने किसी भी कारण से अटेंड नहीं किया, तो उसका भी जो सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या डिग्री है वो उसके घर पे सेंड कर दिया जाएगा। और तीसरा कारण ये है कि जो आपका एलिजिबल स्टूडेंट्स हैं उनको इनवाइट ही ना किया जाए किसी भी कारण से, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में भी जो आपकी डिग्री होगी वो आपके घर पे सेंड कर दी जाएगी, पर उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो अपना रजिस्ट्रेशन पक्का करवा लेना, क्योंकि ना बहुत से स्टूडेंट्स को ये पता भी नहीं होता 5-5 साल तक कि उनकी डिग्री भी आने वाली है। वो अपनी जो उनकी मार्कशीट होते हैं ना उसे देखते रहते हैं कि हाँ मेरा तो कंप्लीट हो गया। उनको पता कब लगता है, जब किसी जॉब के लिए जाते हैं या कहीं और उनका डॉक्यूमेंटेशन होता है तो उनको पता लगता है उनको सर्टिफिकेट भी मिलना था। तो इसलिए अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसको करवा लेना, ताकि बाद में जब 36वां convocation हो तो आप ये ना सोचो कि मैं उसमें अपना सर्टिफिकेट या डिग्री ले सकता हूँ, क्योंकि आप उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, फिर आपको ऑफलाइन जाना होगा अपने रीजनल सेंटर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, और इसके बाद भी आपको अगर convocation से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम या डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, एज सुन एज पॉसिबल आपकी हेल्प करने की कोशिश की जाएगी।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आपने अभी तक ignou Voice को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ से इसको सब्सक्राइब कर लेना और ये बेल को ऑन कर लेना ताकि ignou के सभी न्यूज़ और अपडेट टाइम से आपको मिलते रहें। और इसके अलावा आप चाहो तो हमें Instagram पर या फिर Twitter पर भी फॉलो कर सकते हो, या इसके अलावा इंस्टेंट अपडेट्स के लिए आप ignou Voice का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.